हेलो वच्चो, नमस्ते, आज हम लोग प्रश्नमाला 3.1 है न, क्लास 10, बहुपद, पॉलिनॉमियल्स, बहुपद को इंगलिश में क्या बोलते हैं? पॉलिनॉमियल्स, इसकी प्रश्नावली एक के सवाल करेंगे, पहला क्वेस्चन है, निमन ग्वी घात बहुपदों, ग्वी घात बहुपद का मतलब क्या होता है, जिसमें बेटा, चरकी घात कितनी होती है, दो होती है, बहुपदों के सुन्यक ग्याद कीजिए, जीरोज ग्याद करने हैं हमको, तथा सुन्यकों वे गुणांकों के बीच, तो जो जीरोज हैं और उसके जो कोफिसियंट्स है गुणांके हैं, उनके बीच संबंध की सत्यता की जांच करनी है, जैना? ऐसे समझों आप देखो, जिसे ये एक वहुपद है, AX स्कुार प्लस BX प्लस C, जैना? ये क्या है एक वहुपद है, ठीके है इसमें एक स्कुार का गुणांक क्या है? A, X का गुणांक क्या है? B, और C क्या है इसमें अचरपद है ठीके न, तो अब इसके क्या निकलेंगे शुन्यक निकलेंगे, X की दो value जांगी निया है, क्योंकि X की power कितनी है दो है, ठीके न, माना इसके सुन्यक मैंने Alpha और Beta है, ये क्या है इसके? शुन्यक है ठीके, और A क्या है? X स्क्वार का गुणांग है B क्या है? X का गुणांग है C क्या है? अचरपद है तो ये संबन्ध होता है बेटा कि जो सुन्यक होते हैं सुन्यकों का जो योग होता है अलवार बीटा सुन्यकों का जो योग होता है वो माइनस B अपॉन A के बराबर होता है, तो माइनस B क्या है, X का गुणांग, बटे A क्या है, X स्क्वार का गुणांग, और इसका सुन्याकों का गुणान फल जो होता है, वो C अपॉन A के बराबर होता है, C क्या है, अचरपद, और A क्या है, X स्क्वार का गुणांग है, तो ऐसे समझों आप देखो, जैसे माना ये है, X स्क्वार प्लस 5X प्लस 6, ये एक बहुपद है, जब इसके गुणान खंड करेंगे, तो क्या हो जाए, वो गुणा करने पर तो 6 आना चाहिए, और जोटने प बिभाजन कर दिया मैंने इसका, तो ये X, X प्लस 3, और इसमें 2 कॉमन लिया, तो ये क्या गया, X प्लस 3, तो X प्लस 3 और X प्लस 2, ये क्या होगे, इसके गुणान खंड होके, और जब इनको बरावर में 0 के करूँगा, तो X प्लस 3 को जब 0 के बरावर करूँगा, तो इस अलफा हो गया और यह क्या हो गया बीटा हो गया यह अलफा और यह क्या हो गया बीटा ठीक है ना तो अब इसमें क्या होता है जो सुन्यकों का योग होता है वो माइनस भी अपोने के बराबर देखो यहां करके देख लेते हैं अपने इसको सुन्यक क्या है हमारे अलफा बराबर आया माइनस 3 और बीटा बराबर क्या है यह एक ज़स्ट उधारन है यह है ना बीटा बराबर क्या है माइनस 2 और बहुपद क्या था हमारा x square प्लस 5x प्लस 6 x का गुणांग कितना है 1 x square के आगे क्या है X square का गुणांग क्या है? 1, 1 शिपा हुआ है, B बरावर X का गुणांग कितना? 5 और C बरावर कितना? 6 अब देखो, alpha plus beta निकालेंगे हम, alpha plus beta क्या हो जाएगा? माइनस 3 और माइनस 2, तो माइनस 3 प्लस माइनस 2, तो ये क्या हो गया? माइनस 3 माइनस 2 इक्वल टू माइनस 5, alpha बीटा है ना? अच्छा हाँ, अब alpha plus beta निकालेंगे, अब निकालो, minus B अपोन A, तो माइनस B का मान कितना है? 5, minus 5, A का मान कितना है? 1, तो माइनस 5 में एक का भाग दोगे, तो माइनस 5 आ गया, ठीक है ना? तो क्या मिल गया इस से हमको? कि alpha plus beta बराबर, minus B अपोन A, बराबर क्या आ गया? माइनस 5, तो ये संबंदों में सकता की जांच होगी कि नी होगी? ऐसे ही दूसरा देखो, गुणांक वाला, alpha बीटा निकालेंगे, alpha बीटा क्या होगा? alpha कितना है? माइनस 3, बीटा कितना है? माइनस 2, तो माइनस को माइनस है किया, प्लस 2 तिया 6, अब C अपोन A निकाला, है न? C क्या है? अचरपद, अचरपद कितना है? 6, बटे A कितना है? 1, तो 6 में एक का भाग दोगे, तो 6, तो आगया न? सेम आगे तो इससे क्या मिल गया? alpha बीटा बराबर, C अपोन A बराब 6, तो दो चीज पूछ रहा है है, सुन्यक ज्यात करने हैं आपको, ठीक है न? तो सुन्यक कैसे ज्यात करते हैं? जो बहुपत दिया है, उसके क्या कर लो? गुनन खंड कर लो, उन गुनन खंडों को 0 के बराबर कर दो, अलग-अलग, तो उससे आपको चरपद क्या मिल तो वो जो दो मान होंगे, वो उसके क्या हो गए? दो सुन्यक हो गए, जिरोज हो गए उसके, और फिर उनके सुन्यकों और गुनांकों के भी संबंद की सत्ता के जाच करनी है, तो गुनांकों के भी संबंद की सत्ता क्या हो गई? अलफा प्लस बीटा को माइनस बी बटे के बरावर सिद्ध करना है अलफा प्लस बीटा को माइनस भी बटे एक के बरावर और अलफा बीटा को सी बटे एक बरावर अब देखो तीन पॉइंट एक फस्ट करते हैं अब पर फस्ट क्वेस्टन क्या है इसमें 4x स्क्वाइर प्लस 8x 4x स्क्वाइर प्लस 8x अब इसमें तो को अचर पद नहीं है प्लस कोई बात नहीं इसकी गुनन खंड कल गया इसमें 4x को मन आ गया तो यहां तो क्या बचा x और 8x में 4x का भाग देंगा तो क्या आ गया तो अब इसमें 2 गुनन खंड हो गया एक तो 4x हो गया 8 क्या हो गया x बटे 4, x बरावर 0, तो alpha बरावर क्या आगया, 0, दूसरा गुनन खंड क्या है, x प्लस 2 इक्वल टू 0, तो इस से x बरावर क्या मिल गया, 0-2 यानी, माइनस 2, तो यह क्या मिल गया आपको, बीटा, बीटा बरावर क्या आगया, माइनस 2 आगया है न, अब आपका बहुपद देखो, क्या है बहुपद आपका, 4x स्क्वार प्लस 8x, प्लस अचरपद नहीं है न, तो अचरपद को क्या मान लिया मैंने, 0 मान लिया, अब इसकी तुलना करो, ax स्क्वार प्लस bx प्लस c से, तो a बरावर क्या है 4, b बरावर क्या है 8, c बरावर क्या है 0, x स्क्वार का गुणांग कितना है 4, b क्या है x का गुणांग, तो तुलना करो, x से x तो b बरावर क्या है 8, और c बरावर क्या 0, अब अलफा प्लस बीटा निकाला, alpha plus beta क्या है 0 plus minus 2 0 plus minus 2 यानि 0 plus को minus से किया minus 2 तो क्या गया minus 2 अब minus b बटे a निकालो तो minus तो सूत्र में है b कितना है आपका 8 b की value कितनी है 8 और a की value कितनी है 4 तो minus 8 में 4 का भाग दो तो आगे न देख लो alpha plus beta बरावर minus b बटे a बरावर क्या गया minus 2 ये गुणांखों के संबंद की सब्सक्राइब जाँ चाहोगी दूसरा alpha plus beta बटे वाला निकाल लो ना alpha beta alpha beta कितना हो गया alpha कितना 0 beta कितना है minus 2 तो क्या गया 0 0 विस्सें किया से गुणा करते तो 0 और c अपॉन a c कितना है आपका 0 जीरो में 4 का भाल दोगे तो 0 तो इससे क्या मिल गया alpha beta बरावर c अपॉन a बरावर 0 ये गुणांखों के संबंदों की सत्ता की जाँच हो गई है ठीक है अब next question देखो पिटा सेकेंड second question है 4x square minus 4x plus 1 तो सबसे पहले क्या आएगए इस बहुपद के क्या करेंगे हम इस द्विगात बहुपद के कुरंखंड करेंगे तो देखो गुणा करने पर क्या आना चाहिए 1 और 4 ठीक है न गुणा करने पर तो क्या आना चाहिए 4 आना चाहिए और जोडने पर क्या आना चाहिए minus 4 जोडने पर x का गुणा क्या है minus 4 तो ऐसी संख्या ढूड़ो गुणा करने पर तो क्या आजाए 4 आजाए और जोडने पर क्या आजाए minus 4 आजाए minus 2 और minus 2 minus 2 और minus 2 को जोड़ो 2X square, minus 2X, minus 2X plus 1, ठीक है? दो-2 के जोड़े बना लिए, जो सिंपल गुनन खंड करते हो ना, आपको, देखो इसमें 2X common लिया, यहां 2X बचा, minus 1, यहां minus 1 लेना पड़ेगा आपको, तो यह हो जाएगा, 2X और यह हो जाएगा, minus 1, ठीक है ना, तो अब इसमें देखो, दो-2 तो 2x-1 common इसमें भी है 2x-1 और इसमें तो यह क्या आगया 2x हो रहा क्या बच गया माइनस वन ठीक है ना तो देखो 2x-1 और 2x सेम कुनन खंड है इसके तो दोनों को जब 0 के बराबर करोगे तो गया तो दो एक्स बराबर 1 एक्स बराबर क्या हो गया एक बरटा दो टीक है ना clinical 3 Bye बेस वी sprン बचाओ आगय ऐसे जब दूसरा करो गयाया आपके पास एक बचाओ गया अब आपकाओ आ गुणांकों और सुन्यकों के संबंद की सत्ता की जांच कर लेते हैं तो alpha plus beta यानि alpha plus beta को minus b बटे a के बरावर सिद्ध करेंगे तो पहले alpha plus beta निकालो और फिर minus b बटे a निकालो दोनों की value समाना जानी चीए तो alpha plus beta कितना हो गया alpha क्या है 1 बटा 2 beta क्या है 1 बटा 2 एक बटा 2 और एक बटा 2 क्या हो गया 1 ठीक है फिर minus b अपोन a निकालो तो minus तो सूत्र का है ना b कितना है देखो इसकी तुलना करो आप बेटा 4x square minus 4x plus 1 से तो a वरावर तो क्या है 4 a वरावर 4 है b वरावर क्या है minus 4 x का गुणांग क्या है और c बरावर क्या है एक ठीक है ना तो minus b कितना है minus 4 और a कितना है 4 तो minus minus क्या होगे 4 बटे 4 बरावर क्या गया एक तो alpha plus beta कमान भी एक है और minus b अपोन 1 कमान भी क्या है एक है तो क्या हो गया ये alpha plus beta बरावर minus b बटे a बरावर क्या गया एक अब दूसरा अल्फा बीटा बराबर क्या आना चाहिए C बटा A आना चाहिए तो अल्फा बीटा निकाला अल्फा कितना है 1 बटा 2 बीटा क्या है 1 बटा 2 तो 1 बटा 4 अब C अपॉन A निकाला C कितना है 1 और A कितना 4 तो ये भी क्या गया 1 बटा 4 तो अल्फा बीटा बराबर C अपॉन A बराबर एक बटा चार ANS, आंसर, ठीक है, तो दोनों कंडिशन्स हमारी फुल्फिल हो गई ठीक है बच्चों, अब देखो बेटा, नेक्स्ट है, थर्ड क्वेस्टन फस्ट का थर्ड है, 6X स्क्वेर, माइनस X, माइनस 2, अब इसके वही खंड करेंगे गुणा करने पर तो क्या आना चीए, 6 और माइनस 2, माइनस के 12 इस ये और इन दोनों का गुणन फल, A और C का गुणन फल कित्ता हो गया, माइनस 12 और जोडने पर क्या आना चीए, माइनस का 1, X का गुणा क्या है, माइनस का 1 तो वो संख्या क्या हो सकती है, 4 और 3 हो सकती है, 4 तिया 12 होते है तो माइनस के तो क्या लेने पड़ेंगे, 4 लेने पड़ेंगे, और प्लस के क्या लेने पड़ेंगे, आपको 3 तो देखो जोड़ोगे तो क्या जाएगा माइनस बनो जाएगा और गुणा करोगे तो क्या जाएगा माइनस 12 तो माइनस X को माइनस के 4X और प्लस के 3X लिख सकते हैं तो यह हो गया 6X स्क्वार माइनस के 4X प्लस के 3X माइनस के 2 दो दो के जोड़े बना लिए, इसमें दो X को मनाया, यहां तो क्या बचा, तीन X माइनस दो, यहां वन ले लिया, यह क्या गया, तीन X माइनस दो, दो दो के जोड़े बनाये, तीन X माइनस दो, इसमें भी है, इसमें भी है, तो यहां तो क्या बचेगा, दो X, और यहां क्य एक्स बरावर क्या हो गया दो एक्स बरावर क्या हो गया दो बटा तीन तो अलफा बरावर क्या गया दो बटा तीन आ गया अब दूसरा है दूसरे गुनन खंड को जीरो के बरावर किया दो एक्स बरावर माइनस वन एक्स बरावर क्या गया माइनस दो तो बीटा बरावर क् चेह है, X-square का गुणांक, B बराबर X का गुणांक माइनस 1 है, और C बराबर अचरपत क्या है, माइनस 2 है, अब इसके गुणांकों के संबनों की सब्ता की जाच करेंगे, तो, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या आना चाहिए, यह माइनस बी अपनी ना चाहिए, तो, अल् उत्तम आ गया, 3 दूनी 6, 2 दूनी 4, 2 ती अच्छे, 3 एकम 3, क्या गया, 1 बटा 6, अब माइनस B बटा A निकाला, माइनस सूत्र में है, B कितना है, माइनस 1, A कितना है, 6, माइनस माइनस, प्लस एक बटा च्छे, आगे न देख लो सीम, तो इसलिए, अलफा प्लस बीटा बरा बरावर क्या गया, 1 बटा 6 आ गया, अब दूसरा देख लो, अलफा बीटा, बरावर सी अपोन एना ना चीए, अलफा बीटा देखो, अलफा बीटा क्या हो गया, 2 बटा 3 गुना बीटा क्या है, माइनस 1 बटा 2, तो 2 को माइनस 1 से, 2 कट गया तो क्या आ गया, माइनस के 1 बटा 3 अब एक स्कुर्ण में है एक स्कुर्ण माइनस 15 आप देखो इसमें दो इप दे रखें इसके गुनन खंड कैसे कर सकते हैं इसको तो क्या लिख सकते हैं एक स्कुर्ण माइनस 15 और एक स्कुर्ण माइनस 15 और एक स्कुर्ण माइनस 15 यह दो गुनन खंड होगे अब इन दोनों को जीरो के बराबर कर दो तो उससे आपको अलफा और बीटा की वेल्यूज निकल जाएंगी तो एक स्कुर्ण माइनस 15 और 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 एक स्कुर X square minus 15 अब देखो इसमें X वाला पद नहीं है न बीच का जो होता है AX square प्लस BX प्लस C तो X square का पद है और अचर पद नहीं है बीच वाला जो X का पद है वो नहीं है तो उसको 0X लिख सकते हैं क्या लेख सकते हैं 0X यह हो गया X square प्लस 0X minus 15 क्योंकि 0X से गुणा करें तो 0 ही आएगा अब देखो यहां पर A वरावर क्या हो गया 1 B वरावर क्या हो गया 0 C वरावर क्या हो गया minus 15 X square गुणांग तो है 1, X का गुणांग है 0 और C बरावर किता है माइनस 15, अब इनके गुणांगों के संबंदों की सत्ता के जहां चाप कर सकते हो, तो alpha प्लस बीटा, alpha कितना है, माइनस के अंडरूट 15, प्लस के अंडरूट 15, यह कट गे न, माइनस के अंडरूट 15, प्लस के alpha प्लस बीटा बरावर, माइनस B अपॉन A बरावर किया आगया, 0, ठीक है, दूसरा, सुन्यकों के गुणनफन वाला, C अपॉन A, तो alpha बीटा बरावर किया हो गया, माइनस के अंडरूट 15 रहा, गुणा, प्लस के अंडरूट 15 रहा, तो माइनस प्लस को गुणा करोगे, तो माइनस और रूट से रूट अट जाएगा, तो क्या आगया, माइनस के 15 रहा आगया, अब C अपॉन A निकालो, C अपॉन A क्या हो जाएगा, C कितना है, माइनस के 15 रहा, और A कितना है, 1, तो माइनस के 15 में एक का भाग दो क्या जाएगा, माइनस के 15 रहा जाएगा, तो फिफ्ट है, x square, minus, under root 3, plus 1, into x, plus under root 3, अब इसके गुननखंड करने हैं हमको, देखो, इसको खोल रहेंगे, तो यह 4 पद बन जाएंगे, 1, 2, 3, और 4, है ना, तो यह हो जाएगा, x square, minus के under root 3x, है ना, x को root 3 से करोगे, तो root 3, और यह minus लगा हुआ है, यह minus है, तो यह minus का हो जाएगा, और x को करोगे, तो x, और plus के under root 3, यह ना, देखो, यह ऐसे कर लो, आप, x square, minus है ना, X का गुणा root 3 से करोगे, तो क्या होगा root 3X, और X का गुणा 1 से करोगे, तो X, minus भाहरी रहने दिया मैंने, plus under root 3, अब जब minus को भाहर, को श्टक के भाहर है, तो ये अंदर के दोनों चिंद बज़ें, तो plus के under 3X किस के होगे, minus के होगे, और plus का X भी किसका होगे, minus का होगे, अब देखो, ये दो-दो के जोड़े बना लिए, इसमें X common है, तो यहां तो X, minus root 3, यहां पर minus 1 ले लिया मैंने, तो यहां X, minus root 3, दोनों में है, X, minus root 3, तो यहां तो बचा X, और यहां बचा minus 1, अब इन दोनों को किस के बराबर कर दो, अलग-अलग 0 के बराबर कर दो, तो X, minus root 3, बराबर 0, तो X, बराबर के आगया, root 3, तो अलफा बराबर के आगया, आपका root 3, एक सुन्यक तो यह आगया, दूसरा है, X, minus 1, equal to 0, तो X, बराबर के आगया, 1, तो बीटा बराबर आगया, आपका 1, अब वही, बहुपद क्या है, आपका, ओरिजिनल बहुपद यह है, X, square, minus, under root 3, plus 1, into X, plus under root 3, अब इसमें ABC के मान देखो, तो, A, बराबर X, square का गुना क्या है, एक, B, बराबर X का गुना क्या है, यह है, Mi – under root 3, plus 1, minus, bracket under root 3, इति, एधियां रखना है बीटा है, और C सी वरावर कितना है सी अचरपद क्या है अंडरूट 3 सी अचरपद क्या है अंडरूट 3 अब आप वो निकाल सकते हो अलफा प्लस बीटा अलफा कितना है अंडरूट 3 प्लस बीटा कितना है वन अब निकाला माइनस बी अपॉन ए माइनस बी कितना है बी है माइनस अंडरूट प्लस 1 बटे ए कितना है 1 मैनस मैनस प्लस और अंड़रूर 3 प्लस 1 में 1 का भाग भाग दो वही अंड़रूर 3 प्लस 1 यह भी अंड़रूर 3 प्लस 1 और यह भी अंड़रूर 3 प्लस 1 आगाना सेम देख लो तो alpha plus beta बराबर minus b upon a equal to किया आगया अन्डरूट 3 प्लस 1 अब C अपॉन A वाली करके देखेंगे हम अलफा बीटा अलफा बीटा कितना हो गया अन्डरूट 3 गुणा 1 तो करोगे तो क्या जाएगा अन्डरूट 3 C कितना है अन्डरूट 3 है और A कितना है 1 है है सी अंडरूर्टीन है और एक कितना बन यह भी कितना आ गया और तीन तो अलफा बीटा बराबर आपावर सी अपॉन एक पॉल्टू पूह तो शाद के लिए वोगन को कि गुणान को के सम्मद की सतता की जांच हो गई फिर इसके बार में कि सिक्स्ट प्ट सब्सक्राइब करें तो अपने आप इनको मैं तो परी रहा हूं आपके लिए यहां अटको वहीं देखना दो बार करके देखो बाबस जहां आटको एक बार फिर देखो इस तरह से किया गोड़ा अब देखो इसके गुणन खंड करेंगे तो एक स्कुरार क का गुणां क्या है तीन और अचरपद क्या है माइनस चार तो गुणा करने पर तो क्या आना चाहिए तीन और माइनस चार का गुणा है ना तो गुणा करने पर क्या आना चाहिए तीन गुणा माइनस चार करेंगे तो क्या आएगा माइनस के बारा ना और जोड़ पर क्या आ क्योंकि माइनस के 4 और प्लस के 3 को जब गुणा करोगे तो क्या जाएगा माइनस के 12 जाएगा जोड़ोगे तो क्या जाएगा माइनस बना जाएगा तो माइनस X को क्या लिखता है तो माइनस के 4X और प्लस के 3X तो यह हो गया 3X स्क्वाइर माइनस के 4X प्लस के 3X माइनस के 4 3X इसमें दो को X common है तो क्या बचा 3X माइनस 4 इसमें 1 common है 3X माइनस 4 तीन X-4 इसमें भी है रिसमें भी है तो तीन X-4 इहां बचा X और इहां बचा 1 यह दोगुनन खंड आ गए न अब इन दोनों को 0 के बराबर कर दोगे तो क्या मिल जाएंगे आपको तो X बराबर क्या गया माइनस 1 तो बीटा बराबर क्या आगया आपके पास माइनस 1 ठीक है अब इसके संबंदों के सत्ता की जांच कर लेंगे हम तो अलफा प्लस बीटा बराबर माइनस B अपना ना चाहिए ना लेकिन पहले A, B और C देखो 3X स्क्वाइर माइनस X माइनस 4 तो A बराबर तो क्या X स्क्वाइर गुना 3 है B बराबर X क्या है माइनस 1 है और C बराबर क्या है माइनस के 4 है तो अलफा प्लस बीटा अलफा क्या है 4 बटा 3 बीटा क्या है माइनस 1 इसके नीचे 1 लगाया 3 लग उत्तम ले लिया 4 एकम 4 माइनस 3 एकम 3, 3 एकम 3, तो 1 बटा 3, अलफा प्लस बीटा बरावर क्या आगया, एक बटा 3 आगया, अब माइनस B अपॉन A देखो, माइनस B कितना है, माइनस 1, A कितना है, 3, माइनस माइनस प्लस एक बटा 3, तो अलफा प्लस बीटा बरावर, माइनस B अपॉन A, बरावर क्य क्या गया एक बटा दोनों मान समान आगे ना अब अल्फा बीटा अल्फा बीटा क्या है अल्फा है चार बटा तीन और बीटा है माइनस वन तो प्लस को माइनस से करेंगे तो माइनस के चार बटा तीन सी अपॉन ए निकालो सी कितना है माइनस के चार ए कितना है तीन तो यह बिटा बरावर सी एकों ए बरावर माइनस के चार बटा तीन तिक है अब इसके बाद सेकंड कुर्चन करते हैं हम तो नमबर टू क्या किया रहाए बैटा यह एक विगात बहुत ग्याद कीजिए जिसके सुन्यकों का योग अब यहां पर उल्टा है सुन्यकों का योग दे र अलफा बीटा हो गया थे यह दो वैल्यूज आपको दे रखी हैं तो एक द्विघात बहुत ग्याद करना है जब कि हमको सुन्यकों का योग दे रखा है और सुन्यकों का गुननफल दे रखा है ठीक है तो फरस्ट क्वेस्टन देखो पेटा इसमें अलफा प्लस बीटा सुन सुन्यकों का योग और सुन्यकों का गुननफल दिया हुआ है तो हम डिरेक्ट सूत्र से इसका बहुपद निकाल सकते हैं तो बहुपद का सूत्र होता है बहुपद जब हमको सुन्यकों का योग और सुन्यकों का गुननफल दिया हुआ हो तब बहुपद का सूत्र क्या हो होग सुन्या कोंका योग गुणा एक्स है प्लस शुण्या कोंका गुणानफल यह याद रखना है आपको बहुत आसान है तुम्न फल क्या है बेटा देखो X square minus 0 कोंका यो गुणा X प्लास 0 कोंका अब इसमें सूत्र में रख दो थेके ना तो बहुपद जो चही आपको बहुपद हो क्या हो जाएगा X square तो X square ही रहेगा minus 0 कोंका योग कितना दे रखा है minus 3 दे रखा है ये धियान रखना तेको minus ये सूत्र का minus है और सून्यकों का योग कितना दे रखा है minus 3 तो ये minus 3 आ जाएगा और गुणा क्या है X गुणा सूत्र में न देखो X प्लास सून्यकों का गुणन फल कितना दे रखा है 2 ये 2 रख दिया तो ये क्या आ गया X square minus minus क्या होगे plus के 3 X plus के 2 ये ही इसका क्या है आंसर है ये न तो बहुत आसान है सेकेंड देखो अलफा प्लस बीटा क्या दे रखा है आपको under root 2 और अलफा बीटा क्या दे रखा है आपको एक बटा root 3 ये न तो बहुपद क्या हो गया बेटा बहुपद हो गया आपका X square माइनस अलफा प्लस बीटा गुणा X प्लस अलफा बीटा X square माइनस अलफा प्लस बीटा क्या है अंडरूट 2 X प्लस अलफा बीटा क्या है एक बटा root 3 ठीक है न देखो इसको इतना भी छोड़ दो कि तो भी क्या है यह सही है यह यूँ कर सकते हो इसके नीचे एक लगा लिया इसके नीचे एक लगा लिया और यह क्या है अंडरूट 3 है अंडरूट 3 लग उत्तम आ गया तो यह क्या हो गया एक का भाग दिया रूट 3 में रूट 3 बार गया देखो एक का भाग दिया रूट 3 में रूट 3 वार गया, रूट 3 को रूट 2 से क्या हो गया, रूट 6X, प्लस रूट 3 का एक बार गया, एक एक हम एक, और ये इसको बराबर जब 0 के करोगे आप, तो ये रूट 3 से किसका हो जाएगा, 0 का गुणा हो जाएगा, तो ये 0 में च सही था और है धिला ओला से त oni को तलत के कि अधिर पांट इसका भी 5 इसका मतलब आलफा पिश्व सब्सक्राइव कि पहने रखा ही माइनस के गुननपुन एक बटा चार दे रखा है, बारेक्ट सूपर लगा देंगे, तो बहुपद बराबर क्या हो गया, बहुपद बराबर हो गया, एक्स स्क्वेर माइनस अल्फा प्लस बीटा एंटू एक्स प्लस अल्फा बीटा, तो एक्स स्क्वेर माइनस अल्फा प्लस बीटा क्या हो गया, माइनस एक बटा चार दिए रखा नहीं माइनस एक बटा चार गुना एकस प्लस अलभावीटा क्या हो गया है एक बटा चार तो एकस स्क्वाएर माइनस माइनस प्लस एक बटा चार एकस प्लस एक बटा चार अब वह इतनी हमी छोड़ सकते हो आप या इसके नीचे क्या लगा लो, एक लगा लो, चार लग उत्तम आया, एक का भाग दिर चार में चार, चार को एक से किया, चार का चार में दिया एक, एक को एक से किया, एक, जब इसको बराबर जीरो के करोगे तो यह चार से जीरो, जीरो में चला जाएगा, तो क्या गया बह भूपद आड़粉 कोर एक स्क्वारे फ्लाइट एक स्वीटर देखोर हूंत इसमें आलफ़ा प्लस बीटा वगरावर क्या दे रखते आपको दे रखाइब 0.5 इसका मतलब क्या है ये 0 तो क्या है अलफ़ाप्लस बीटा है अलफ़ा प्लस बीटा वरढ़र जीरा है all अल्फा बीटा बराबर क्या है अंडर रूट पांच तो बहुपद क्या हो गया हमारा बहुपद हो गया X स्कूर माइनस अल्फा प्लस बीटा इंटू X प्लस अल्फा बीटा X स्कूर माइनस अल्फा प्लस बीटा क्या है जीरो अल्फा प्लस बीटा कितना जीरो गुना X प्लस बाब कितना है। तो यह हो गया X स्कु Expert minus zero plus root 5 थे एक स्कु信 प्लस पाझसित आपका को गया है ना बहुत आज़ आसान है 4 है 15 प्लस ऑफ से इसका चार कॉमा वन तो इसका मतलब सुन्यकों का योग तो कितना दे रखा है अलफा प्लस बीटा बराबर तो चार दे रखा है और सुन्यकों का गुड़न फल कितना दे रखा है एक तो बहुपद क्या होगे हमारा पॉलिनॉमियल पॉलिनॉमियल बहुपद को बोलते ने इंगलि आ है एक्सस्क्वार कंगेता है आपका एकश्ष्ष्ष्र स्क्वायर माइनस अलफा फ्लस बीटा क्या देन रखा है गो ना एक स्थ हए माइनुस चार एक्स प्लस इस एक एक 6 को 6 में क्या है 1 1 1,1 इसका मतलब alpha प्लस बीटा बडाबर एक दे रखा है और alpha बडाबर भी एक दे रखा तो बहु पद क्या हो गया आपका बहु पद हो गया आपका x-square-alpha प्लस बीटाइंटव एकस प्लस एक स्क्वार वाणा सफ माइनस ऑपाव टा क्या है एक श्काइर केरा यरि दिखात कोपात एक्स क्यायर का लाउस्ट क्वेश्टिंघ क्वेश्टिणन व्हुत अच्छा प्रिक्षिंध सलीक्रद एध यह यह ईद विविघात वसर एक्स यह啊 का फलन है function of x fx function of x क्या दे रखा है x square माइनस 8x plus k x square minus 8x plus k के सुन्यकों के वर्गों का यो के सुन्यकों के वर्गों का यो के zeros के square का जो सम है वो 40 है तो के ग्यात करना है हमको ठीक है न आफ देखो Wrap क्या कह रहा है यह किशुर्णकों के सुन्यकों के वर्गों का यो कितना दे रखा है 40 दे रखा है अब देखो माना मैंने इसके शुन्यक हें न माना शुन्यक अलफा वबीटा है यह है इसके शुनिया अलफा वबीटा ठीक है न तो अब आप देखो पेटा इस से तुलना करो आप X स्क्वाइर माइनस 8X प्लस K तो देखो A बराबर तो 1 हो गया B बराबर माइनस 8 हो गया और C बराबर क्या हो गया K तो अचरपद क्या है यहां पर K है तो अब इसके अलफा प्लस बीटा क्या हो गया अलफा प्लस बीटा क्या हो गया माइनस B अपॉन A होता है न तो माइनस B कितना है माइनस के 8 और A कितना है 1 माइनस माइनस आठ बटे एक बराबर क्या गया आठ तो अलफा प्लस बीटा बराबर क्या मिल गया इससे मुझे आठ मिल गया इसी प्रकार से अलफा बीटा अलफा बीटा क्या होता है सी बटे ए सी कितना है के और ए कितना है एक तो क्या गया के तो अलफा बीटा बराबर क्य किया जो कंडिशन दे रखी उसका उपयोग करेंगे कर दे रखी है उसका उपयोग करेंगे मृकड़ी यू न कि वर्गों का योग जो है वो 40 है और सुन्यकों के वर्गों का योग कितना है कि भड़ार पार की कर तो यो फ्ली upgrade का यो तो सुन्यक क्या हैया although अब देखो हमारे पास अलफा इसकुएर और आल्फा बीटा है अब देखो ध्यान से यहां पर एक सूत्र होता है ना अलफा प्लस बीटा का होल स्कॉएर, अगर मैं खोलूं, तो यह क्या बन जाएगा, अलफा स्कॉएर प्लस बीटा स्कॉएर प्लस टू अलफा बीटा बन जाएगा, यह बन जाएगा, यह बन जाएगा, अलफा स्कॉएर प्लस बीटा स्कॉएर प्लस टू अलफा बीटा, स्क्वार माइनस टू अलफा बीटा बराबर इधर क्या बच गया अलफा स्क्वार प्लस बीटा स्क्वार इसका मतलब क्या हुआ कि अलफा स्क्वार प्लस बीटा स्क्वार की जगहें पर मैं क्या लिख सकता हूं अलफा प्लस बीटा का होल स्क्वार माइनस टू अलफा पत्लेटा को पक्षांद्रन करके इधर की तरफ है तो नि तरफ क्या颁ण रइड़ क्या बच गया राइड सैड में अलफा का स्कुवार स्मीट बचकैर गया है तो इसका मतलब क्या हुआ कि अलफा स्कुवर प्लस बचस्वा प्लस बीटा square का मान यहां रख दिया मैंने तो alpha plus beta square alpha square plus beta square क्या लिख दिया alpha plus beta का holy square minus 2 alpha beta यानि इन दोनों की जगे ये चीज लिख दी इन दोनों की जगे ये चीज लिख दी बराबर क्या है 40 अब ये values हमारे पास है alpha plus beta बराबर क्या है 8 और alpha बीटा बराबर क्या है के इन वेलियूज को इसमें रख दूँगा मैं तो अलफा प्लस बीटा की जगे क्या लिख दिया मैंने 8 का होले स्कोर माइनस दो जोना अलफा बीटा की जगे क्या लिख दिया के बराबर क्या होगे 40 तो आठ कवर क्या होगे 64 माइनस टू के बराबर 40 तो माइनस के 2 के बराबर 40, प्लस के 64 इदर आके, माइनस के 64, तो माइनस के 2 के बराबर क्या होगे, माइनस के 24, माइनस के ज्यादा है, प्लस के, कम है, तो के बराबर क्या आ गया, माइनस के 24 बटे, माइनस के 2, माइनस से माइनस कटिया, तो 12, तो के की वेलू क्या आ गई, 12 के कमान पूछ रहा था ना हमसे एक द्विखाद भूपत दे रखा था एक स्क्वाइर माइनस आठ एक्स प्लस के के सुन्यकों के वर्गों का योग चालीस दे रखा था तो के कमान आप से पूछ रहा था है ना तो कितनी मस्ट एक्सराइज है ठीक है बच्चों थो फॉर वन्स ओन सेलवेशन कुद की मुक्ती के लिए and the welfare of the world संसार की भलाई के लिए हमारे कारिये होने चाहिए स्वामी विवेकानन जी का ये कोट है वेदान से लिया गया बिटा गॉड़ ब्लेस यू और